वीडियो में, अगर आप भी SourceKing अप इस्तमाल कर रहे हैं और आपको भी अकाउंट को पर्मारेंट के लिए डिलिट करना है तो कैसे आप कर सकते हैं सबसे पहले नहीं करना है ओपन करने के बाद आपको Settings का औप्षन मिलेगा Settings पर क्लिक करना है क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइब का इंटरफेस देखने को मिलेगा लोगाउट पर क्लिक करना है क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट लोगाउट हो जाएगा उसके बाद आपको बैक चली जाना है सेटिंग्स को करना है ओपन ओपन करने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा नेटवर्क एंड, सॉरी, एप्स पर करना है, क्लिक, ओल एप्स पर क्लिक करना है उपर के तरफ स्क्रॉल करना है, आपको देख लेना है एप कहां पर है एप पर क्लिक करके ओपन करना है इस्टोरीज एंड केज पर क्लिक करना है किलियर इस्टोरीज पर क्लिक करना है ओके करना है बैक जाना है उसके बाद जो है आपको अनिंस्टॉल पर क्लिक करना है ओके कर देना है आपका अकाउंट छो है पर्मानेट के लिए डिलिट हो जाएंगा तॉआप इसी तरह से काउंट पर्मानेट के लिए कर सकते हैं तो आज की वीडियो बस इतना ही और हमारे वीडियो देखने के लिए शेयर, सस्क्राइब, लाइक, बेल एकन के बटन जो उर्त बादें ताकि नोले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार